हेलो एवरीवन, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं डिफेक्टो classes. प्यारे बच्चों, जो आज का हमारा टॉपिक है वो है section formula. आज हम एक्सरसाइज 12.3 के जो बेसिक कंसेप्ट्स हैं उनको पढ़ेंगे। तो उसमें जो स्टार्टिंग में आता है वो section formula है। ये जो section formula है आप टेंथ के सेवन चैप्टर में भी पढ़ चुके हैं, लेकिन वहाँ हमने टू डी के अंदर पढ़ा था कि टू डी में अगर कोई एक स्ट्रेट लाइन को कोई पॉइंट डिवाइड करता है, कोई दूसरी लाइन डिवाइड करती है किसी रेशो में, तो हम उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट कैसे निकालते हैं। लेकिन अब यही चीज़ें हम ड्राइव करेंगे three d के लिए। सेम वैसे ही प्रोसीजर है जैसे हमने पहले किया था। तो यहाँ से देखिए स्टेटमेंट इस तरीके से है, to find the coordinate of a point, यानी कि कैसे पॉइंट के कोऑर्डिनेट हमें फाइंड आउट करने हैं, which divides the line joining the point P and Q internally in the ratio M ratio N। अब यहाँ पे एक वर्ड आया है इंटरनली। अब आपको लग रहा होगा सर ये इंटरनली क्यों लिखा है, यहाँ डायरेक्ट लिख देते भी इस रेशो में डिवाइड करेगा। अब दो तरीके से वो डिवाइड कर सकता है किसी भी एक स्ट्रेट लाइन को। फर्स्ट होता है इंटरनली, सेकंड होता है एक्सटर्नली। अब इंटरनली और एक्सटर्नली है क्या, ये सारी चीज़ें मैं आपको अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करके बताऊंगा। फिलहाल हम इंटरनली के लिए फॉर्मूला ड्राइव कर देते हैं, उसके बाद हम एक्सटर्नली पे बात करेंगे। तो यहाँ से देखिए, अगर किसी स्ट्रेट लाइन को कोई पॉइंट डिवाइड करता है तो वो स्ट्रेट लाइन भी होनी चाहिए। तो हम यहाँ एक्सिस ले लेते हैं इस तरीके से। अब लेट सपोज ये हमने लिया एक्सिस इस तरीके से, और यहाँ पे three d है, दिस मीन्स तीन एक्सिस लेने पड़ेंगे भी हमें। तो ये हुए तीनों एक्सिस। नेमिंग रख देते हैं, यहाँ एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। क्लियर। अब एक पी क्यू लाइन लेनी है भी जिसको कोई पॉइंट डिवाइड करता है। अब पी क्यू लाइन हम ले लेते हैं कुछ इस तरीके से। ये हो गया एक स्ट्रेट लाइन, आप लें पी और क्यू, ये तो ये हुई पी पॉइंट, ये हुआ क्यू पॉइंट। पी के कोऑर्डिनेट जो गिवन है वो है X one Y one Z one. तो पी की जगह हम लिख लेते हैं X one Y one comma Z one, दिखाई दे रहे होंगे आपको। क्यू की जगह हम लिख लेते हैं X two Y two Z two, ये दो कोई लाइन है, क्लियर। अब तीसरी ला-, तीसरा जो एक पॉइंट ले लेते हैं, लेट सपोज ये कोई पॉइंट आर है यहाँ पे, ये पॉइंट क्या है आर, जो इनको डिवाइड करता है। इस आर को नीचे लिख लेते हैं, इनको डिवाइड करता है और इसके कोऑर्डिनेट हमने मान लिए एक्स वाई जेड है भी, और ये इन दोनों को एम रेसो एन में डिवाइड करता है इस तरीके से। यानी कि पी क्यू एक स्पेस के अंदर कोई स्ट्रेट लाइन है जिसके कोऑर्डिनेट आपको दिखाई दे रहे हैं पी के X one Y one Z one, Q के X two Y two Z two, R point इनको डिवाइड करता है, आर के कोऑर्डिनेट हमें एक्स वाई जेड लिए हैं। तो यहाँ से हमारा काम क्या हो जाता है कि एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालो इस तरीके से। तो हम यहाँ वैल्यू निकालने से पहले क्या करते हैं, इस पी पॉइंट से इस पॉइंट आर से, आर को थोड़ा इधर लिख लेते हैं, यहाँ से लाइन क्रॉस होगी, और इस पॉइंट क्यू से तीन परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेते हैं। अभी क्या कर लेते हैं, तीन परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेते हैं। अब तीन परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिए इनसे, तो यहाँ से आप देखिए पी से इसको इस तरीके से मिला देते हैं, इसको इस तरीके से मिला देते हैं अभी ऐसे पी, और इनको हमने मिला दिया अभी। उसके बाद तो यहाँ से देखिए अब ये जो परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किए हैं एक्स वाई प्लेन के ऊपर, तो इनको हम नाम दे देते हैं अभी, कुछ भी लिख लेते हैं, पी क्यू यहाँ हो गया, इसको ए नाम दे देते हैं, इसको बी नाम दे देते हैं, इसको सी नाम देते हैं, इस तरीके से। तो सबसे पहले जो भी गिवन चीज़ें हैं वो यहाँ लिखेंगे, उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ हम लिखते हैं लेट पी, पी पॉइंट था X one comma Y one comma Z one and Q X two Y two Z two be any two point, any two point in this space. अब ये स्पेस के अंदर कोई भी दो पॉइंट है। उसके बाद हमने क्या किया, join P and Q, P और क्यू को क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया। लेट आर, आर एक पॉइंट लिया है जिसके कोऑर्डिनेट एक्स वाई जेड है, be any point, be any point on line P Q, P Q पे which divides it in ratio M ratio N, इस तरीके से। यानी कि आर एक पॉइंट है जो इस पी क्यू स्ट्रेट लाइन पे एग्जिस्ट करता है और जो आर के कोऑर्डिनेट एक्स वाई जेड है जो इसको एम रेशो एन में डिवाइड करता है। ये हमने सपोज कर लिया। उसके बाद, उसके बाद यहाँ पे आते हैं पी ए और आर बी और Q C. Draw P A R B and Q C perpendicular to X Y plane. तो अब हमने क्या किया कि ये जो पी आर और क्यू पॉइंट थे इससे हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किए किस पे, एक्स वाई प्लेन के ऊपर। अब ये थ्री डी में फिगर है, ये इस चीज़ का ध्यान रखें, यानी कि एक्स वाई प्लेन है, एक्स ऐसे है यहाँ पे, जैसे एक्स को एज आप हाइट ले यहाँ पे, तो ये जो प्लेन हुआ एक्स वाई हुआ। अब ऊपर से हमने इस प्लेन पे ऐसे परपेंडिकुलर डाल रखे हैं अभी स्पेस से, ये ध्यान रखें। तो ये जो परपेंडिकुलर है ये कौन से प्लेन पे है, एक्स वाई प्लेन पे। यहाँ मैं लिख भी देता हूँ एक्स वाई प्लेन है इस तरीके से। अब इनके कोऑर्डिनेट हमें निकालने की जरूरत नहीं है, सिंपली यहाँ रखते हैं।
तो उसके बाद ये पी क्यू हो गया, तो यहाँ पॉइंट हम ले लेते हैं आर, आर तो है ही, तो एस ले लेते हैं भी, और यहाँ पे पॉइंट ले लेते हैं टी ले लेते हैं भी। क्लियर। अब ये पॉइंट क्यों लिए मैं बताता हूँ आपको, एस और टी इस तरीके से। अब यहाँ से देखिए, ये जो पी आर टी ट्रायंगल है और S R, sorry Q R S triangle है, ये दो ट्रायंगल आपको दिखाई दे रही है अभी। अब दो ट्रायंगल है तो इनकी मैं यहाँ पे देखो इस तरीके से, एक तो ये ट्रायंगल है, एक पे स्टार बनाया है, एक पे हैज बनाया है अभी, ठीक है, एक स्टार और एक हैज, ये दो ट्रायंगल्स आपको दिखाई दे रहे हैं। इन दोनों ट्रायंगल्स की बात करते हैं अभी, तो यहाँ लिखेंगे in triangle, in triangle, triangle की नेमिंग आपने ध्यान से लिखनी है अभी, पी आर टी, तो हमने नेमिंग लिखी in triangle P R T and triangle. अब दूसरे ट्रायंगल की नेमिंग भी ऐसे ही आर क्यू एस, तो आर क्यू एस, इन दोनों ट्रायंगल्स में अब एक में देखिए ये वाला एंगल इस नीचे वाले ट्रायंगल में, स्टार ट्रायंगल में, और ये वाला एंगल में, क्या ये एंगल इक्वल हो सकते हैं? क्या ये दोनों एंगल इक्वल हो सकते हैं? अब देखिए हमें कोई भी दो एंगल इक्वल प्रूव करके इनको सिमिलर प्रूव करना है भी, तो यहाँ से एक चीज़ तो समझ में आती है कि ये जो P से लेके एस टी, ये जो पी टी है ये परपेंडिकुलर है भी किस लाइन पे, आर बी पे, और उसके बाद जो ये आर और एस है ये परपेंडिकुलर है यहाँ पे 90 डिग्री, इस तरीके से। क्लियर। तो हम यहाँ लिख सकते हैं angle T equal to angle S, और दोनों की वैल्यू क्या है 90 डिग्री। क्योंकि अब देखो अगर हम अलग से इसमें लिखें कि जो पी ए था वो परपेंडिकुलर था एक्स वाई प्लेन के, जो अभी मैंने ऊपर लिखा है, ऐसे ही जो, अ, आर बी था वो भी परपेंडिकुलर था एक्स वाई प्लेन के, और जो क्यू सी था वो भी परपेंडिकुलर था एक्स वाई प्लेन के। तो दिस मीन्स तीनों एक ही लाइन के परपेंडिकुलर है। सो जो पी ए है वो पैरेलल होगी आर बी के और पैरेलल होगी क्यू सी के। अब ऐसे ही जो ये आर एस है, आर एस ये परपेंडिकुलर है क्यू सी के, और ये जो पी टी है, पी टी ये परपेंडिकुलर है किसके, आर बी के, आर बी के, और ये दोनों क्या है, पैरेलल लाइन, क्यू सी और आर बी। देखो क्यू सी आर बी, यानी कि पैरेलल लाइंस के जो परपेंडिकुलर होते हैं वो भी क्या होते हैं, पैरेलल। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं कि आर एस है जो वो पैरेलल होगा पी टी के, इस तरीके से। इन चीज़ों का ध्यान रखें। तो अगर ये पैरेलल है और इस पे परपेंडिकुलर है तो टी और एस दोनों एंगल कितने के हो गए, 90 डिग्री के हो गए भी। टी और एस दोनों एंगल क्या हुए, 90 डिग्री के। अब देखो मैंने इन दोनों एंगल को बताया था, इनको रहने देते हैं, ये हमें इक्वल नहीं चाहिए और ना ही इक्वल होंगे। उसके बाद मैं दूसरे एंगल लेता हूँ, एक एंगल तो हो गया टी और एस दोनों 90 है। उसके बाद ये जो एंगल पी है, यहाँ पे जो एंगल दिखाई दे रहा है और ये जो एंगल है, ये इन दोनों एंगल को देखिए, क्या ये दोनों इक्वल हैं? अब अगर इन स्ट्रेट लाइन को मैं यहाँ आगे बढ़ाऊँ डॉटेड लाइन से इस तरीके से, या फिर ये, तो ये किस टाइप के एंगल बनेंगे भी, यानी कि दो स्ट्रेट लाइन है उनको एक ट्रांसवर्जल लाइन कट कर रही है, तो ये दोनों एंगल किस टाइप के होंगे। अब एक चीज़ और ध्यान रखना, अब <coughs> यहां से ये एंगल, या फिर इसको इस तरीके से P को मैं थोड़ा ऊपर लिख लेता हूं, यहाँ पे इनको हम डॉटेड लाइन से आगे बढ़ा देते हैं, दोनों को आगे बढ़ाते हैं ताकि आपको क्लियर दिखे। अब यहाँ से देखिए, ये जो T वाली लाइन है, यानी कि ये PT, ये जो P पॉइंट है PT, अब PT लाइन ऐसे है, ये P है और ये T है, और ये जो RS है ये भी ऐसे ही लाइन है, R और S, ये RS थोड़ा सा आगे है और एक लाइन इनको ऐसे कट कर रही है अभी। नीचे डायग्राम में देखें इसको, P, T और RS ऐसे, ये R पॉइंट है, ये S पॉइंट है, तो ये जो दोनों एंगल हैं भी, ये ये वाले दोनों एंगल, ये किस टाइप के एंगल होंगे, कोरस्पॉन्डिंग एंगल होंगे। तो इसी तरीके से ये समझाने के लिए लिखा था, तो यहाँ मैं लिख सकता हूँ। अब इस P एंगल को नाम क्या देंगे, RPT। तो यहाँ से लिखेंगे angle RPT equal to होगा यहाँ से QRS के, एंगल QRS, तो इसको हम लिखेंगे कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स, कि ये क्या है, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं और कोरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होते हैं। तो दो एंगल इक्वल आ गए, तो हम यहाँ लिख सकते हैं हेयर जो ट्रायंगल PRT है is similar to triangle RQS by A A similarity, by A A similarity, यानी कि ए ए सिमिलैरिटी की हेल्प से ये दोनों ट्रायंगल क्या हो गई, सिमिलर हो गई भी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगर ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं तो इनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स भी रेशो में होंगी। तो कोरस्पॉन्डिंग साइड यहाँ देखिए P R upon P R के नीचे क्या आएगा भी, आर क्यू आएगा, आर टी, तो ट्रायंगल देखने की जरूरत नहीं, नाम ही से R T upon Q S equal to P T upon R S, P T upon R S. और एक चीज़ ध्यान रखें, जो ये पी आर और आर क्यू का रेशो था, पी आर और आर क्यू का रेशो, ये हमें एम रेशो एन गिवन था भी, एम रेशो एन, तो इसको एम रेशो एन, यहाँ पे स्टार्टिंग में लिखा था कि एम रेशो एन में डिवाइड करता है, यहाँ एम लिखा था, यहाँ एन, यानी कि P R upon R Q ये एम रेसो एन है, मैं यहाँ लिख देता हूँ कि P R upon R Q ये हमें एम रेसो एन के इक्वल गिवन है भाई यहाँ पे डायग्राम के अंदर। तो अगर P R upon R Q इन सभी रेसो के इक्वल और इसकी वैल्यू क्या है एम रेसो एन, तो ये सारे भी तो किसके इक्वल होंगे, एम रेसो एन के इक्वल होंगे। तो अब यहाँ से देखिए, उसके बाद बात आती है कि ये हमने लिखा है R T upon Q S, तो इन दो को ले लेते हैं अभी, इन दो को इस तरीके से, इन दो को हमने लिया, तो इसको मैं यहाँ लिखता हूँ कि R T upon Q S equal to है एम रेसो एन के। अब आर टी और क्यू एस की वैल्यू निकालते हैं, आर टी और क्यू एस की। अब आर से लेके बी तक की वैल्यू क्या है बी, जो आर बी है, चलो मैं यहाँ लिख लेता हूँ, स्पेस की ज़्यादा ज़रूरत रहेगी तो इसको अलग मार्कर से लिख लेते हैं ताकि वो अलग से आपको दिखे। जो आर बी है, आर बी यानी कि हाइट, ये कंप्लीट, जो ये कंप्लीट हाइट है वो कितनी दिखाई दे रही है अभी आपको, आर बी। तो आर पॉइंट का जेड कोऑर्डिनेट क्या है, जेड है भी, तो आर बी की वैल्यू आई जेड। अब उसके बाद जो टी बी है, ये टी बी किसके इक्वल होगा, पी ए के इक्वल होगा, यानी कि इसका जो जेड का कोऑर्डिनेट बनेगा वो जेड वन ही बनेगा यहाँ से, यानी कि पी ए क्या है जेड वन, तो टी बी भी किसके इक्वल होगी, यानी कि पी ए और टी बी दोनों इक्वल है किसके, जेड वन के। तो अगर हमें आर टी निकालना है, आर टी, तो हम क्या करेंगे, आर बी में से, कंप्लीट आर बी में से इस टी बी को घटा देंगे। दिस मीन्स आर बी की वैल्यू जेड माइनस क्या होगा, जेड वन। तो ये वैल्यू आई यहाँ से, इस पे मैं सर्कल बना देता हूँ, ये वैल्यू आई आर टी की। उसके बाद क्यू एस की वैल्यू निकालनी भी, ऐसे ही जो क्यू एस की वैल्यू है, यहाँ क्यू से लेके और ये सी तक, ये टोटल कितना है, यहाँ मैं लिख देता हूँ Q C is equal to है जेड टू, और ये जो एस सी है, एस सी, एस सी किसके इक्वल है, आर बी के, और आर बी की वैल्यू अभी हमने क्या निकाली थी, आर बी की वैल्यू जेड, तो this means R B equal to ये किसके हो गया, जेड के। तो एस क्यू एस की वैल्यू क्या होगी, यानी कि क्यू सी में से जेड टू में से क्या माइनस कर देंगे, जेड माइनस कर देंगे। तो इस तरीके से, तो वहाँ क्यू एस की वैल्यू आई, तो अब यहाँ वैल्यू पुट कर देते हैं अभी यहाँ पे, तो दिस इंप्लाइज यहाँ आगे आर टी की जगह हमने लिखना है Z minus Z one, Z minus Z one upon, अब क्यू एस की जगह लिखना है वहाँ Z two minus Z, Z two minus Z equal to M ratio N के ही इक्वल होगा भी इस तरीके से। तो यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, एम की मल्टीप्लाई इसके साथ होगी, तो ये स्टेप यहाँ आगे फर्दर यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं, ये ध्यान रखें, इससे यहाँ आगे तो एम की रेशो, एम की मल्टीप्लाई होगी M Z two minus M Z minus में M Z equal to N Z एन जेड माइनस में एन जेड वन, ये हो गया इस तरीके से। उसके बाद हमें वैल्यू चाहिए सिर्फ एक्स की, ओ सॉरी जेड की चाहिए, यानी कि एक्स वाई जेड यही थे ना, यही तीन पॉइंट थे जो कोऑर्डिनेट हमें निकालने थे, यानी कि एक्स वाई जेड तीनों की वैल्यू चाहिए। तो इसमें जेड की वैल्यू चाहिए, तो जेड इन दोनों में है, इसमें और इसमें, तो दोनों में से कॉमन लेना पड़ेगा। इस एन जेड वन को इस साइड ले आओ, तो ये क्या था एम जेड टू, ये प्लस का हो जाएगा, यानी कि N Z one equal to, यहाँ से ये एम जेड पॉजिटिव और ये एन जेड तो पहले ही पॉजिटिव था ही, तो यहाँ M Z two plus N Z one equal to Z common, तो वैल्यू क्या बची एम प्लस एन इंटू में जेड। अब जेड की वैल्यू चाहिए, एम प्लस एन डिवाइड में जाएगा, यानी कि M Z two plus N Z one upon M plus N equal to क्या बचा जेड। अब यही क्या था, रिक्वायर्ड पॉइंट था भी, तो जेड की वैल्यू हमने निकाल ली। अब वैल्यू सिर्फ जेड की निकालनी है, एक्स वाई की और निकालनी है भी। अब एक्स वाई की वैल्यू निकालने के लिए ये देखो, अगर यहाँ से आपको पी टी की वैल्यू निकालनी हो, अभी तो हमने आर टी और क्यू एस की वैल्यू निकाली, पी टी की वैल्यू क्या होगी, अब पी टी अलोंग टू क्या है वाई एक्सिस, यानी कि पी टी की वैल्यू बनेगी वाई, यहाँ से वाई माइनस वाई वन। तो यहाँ से देखिए, अब अगर दूसरा रेशो लेते हैं P T equal to M by N, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ इसको रफ करके कि ये जो पी टी है इसके डिवाइड में था R S equal to M by N था, ठीक है। अब पी टी की वैल्यू देखो ऐसे पी टी, तो ये वाई एक्सिस के अलोंग है पी टी लाइन, तो वाई एक्सिस का यहाँ पॉइंट क्या है वाई माइनस वाई वन, तो यहाँ से पी टी की वैल्यू क्या बनेगी Y minus Y one upon, तो यहाँ से उसके बाद देखिए पी टी के अपॉन है आर एस, जो आर एस की वैल्यू बनेगी, यहाँ वाई का कोऑर्डिनेट क्या है वाई टू, यानी कि इस लाइन पे वाई टू माइनस वाई, तो यहाँ वैल्यू बनी वाई टू माइनस वाई। ये अलग से आप निकाल के दे सकते हैं P T R S equal to M by N. अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करके यहाँ आप आंसर निकालोगे किसका, वाई का, जैसे अभी हमने सोल्व किया है, तो वो वैल्यू क्या बनेगी M Y two plus N Y one upon M plus N, इस तरीके से। जैसे मैंने यहाँ जेड के लिए सोल्व किया, आप ऐसे ही वाई के लिए सोल्व करके ये आंसर आएगा। तो इसी तरीके से एक और रहता है, मैं ये लिख सकता हूँ सिमिलरली जो x की वैल्यू होगी, x की वैल्यू भी क्या आएगी M X two plus N X one upon M plus N. अब ये m और n, ये x में डिफरेंस देख लेना भाई, एम एक्स टू इसको ऐसे लिख देता हूँ, अब दिखाई दे रहा होगा। तो ये तीनों पॉइंट के क्या निकल गए कोऑर्डिनेट। अगर division किस टाइप की है, इंटरनली division है, तो इन तीनों की वैल्यू आप निकाल सकते हो। देखो मैंने दो साइडों में वैल्यू रखी, तीसरी की आप रख दो, दिस मीन्स एक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो ये कंप्लीट था हमारा section formula in 3 d. अब ये चीज़ आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। अब पहले जो टू डी का हमने किया था तो वो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है उसका, टेंथ क्लास का सेवन चैप्टर उसकी प्लेलिस्ट में से ढूंढ लेना। तो यहाँ से वो टू डी वाला भी देख लो या थ्री डी वाला देख लो, बात तो एक ही है। वहाँ दो वेरिएबल थे, इनकी एक्स वाई दो कोऑर्डिनेट थे, एक्स और वाई एक्सिस, बस यहाँ जेड भी आ गया और कोई डिफरेंस नहीं है। अब यहाँ से इसको ऐसे अज्यूम किया करो कि ये एक्स हाइट है और जो भी हम बात कर रहे हैं स्पेस में कर रहे हैं, क्योंकि इमेजिनेशन का खेल है, अभी बोर्ड पे इस ट्रायंगल को या आगे की तरफ तो दिखा नहीं सकते। तो ये था हमारा सेक्शन फॉर्मूला जो इंटरनली के लिए था, अभी मैंने पहले भी बताया है इंटरनली एक्सटर्नली दो चीज़ हैं। तो अब बात करते हैं एक्सटर्नली की। उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, अब हम आपको division समझाएंगे कि ये जो division है ये कितने टाइप की होती है। अब यहाँ से देखिए, एक होती है external division और एक होती है internal division. अभी internal division के लिए हमने फॉर्मूला ड्राइव किया था जिसमें एक्स वाई जेड की ये वैल्यू आई थी। इंटर, internal जो division है वो क्या कहती है कि अगर पी और क्यू कोई लाइन है और आर पॉइंट उनको एम रेशो एन में डिवाइड करता है, इसका मीनिंग क्या है कि R lies internally, R lies, इसका इंटरनली division का मीनिंग क्या होता है, यहाँ मैं लिख देता हूँ, point R lies between P and Q, यानी कि जो पॉइंट आर है वो पी और क्यू के बीच में लाई करेगा। इसको हम इंटरनली division बोलते हैं, जिसके लिए हमने फॉर्मूला ड्राइव करके एक्स वाई जेड यानी कि इस आर पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकाले। अब बात करते हैं external division की। external division में क्या होता है कि ये जो पी और क्यू लाइन है, अब आर पॉइंट इसके बीच में एग्जिस्ट नहीं करता, इससे बाहर होता है, यानी कि यानी कि इस external division में आप लिखोगे point R does not lie between P and Q, यानी कि ये जो पॉइंट है आर वो पी क्यू के बीच में लाई नहीं करेगा, अभी इससे बाहर लाई करेगा। यानी कि पी क्यू एक स्ट्रेट लाइन है और बाहर इसी स्ट्रेट लाइन पे एक पॉइंट है R X Y Z such that कि जो P R upon R Q का रेशो है वो एम रेशो एन है, यानी कि पी आर कंप्लीट एम है और आर क्यू ये इतना एन है। यानी कि अगर ये कंप्लीट एम है, कंप्लीट एम है और ये क्यू आर एन है, तो हमें पी क्यू की वैल्यू निकालनी हो तो पी क्यू की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, भी पी आर में से माइनस कर दो आर क्यू को, तो पी क्यू क्या आ जाएगी, पी आर किसके इक्वल है, एम रेशो के, यानी कि एम माइनस एन, ये किसकी वैल्यू आई, पी क्यू की। <coughs> तो पी क्यू की वैल्यू क्या आई, M ratio M minus N, उसके बाद रेशो, उसके बाद ये जो आर क्यू है वो कितना है, एन। यानी कि हम ये बोल सकते हैं कि ये जो क्यू पॉइंट है, क्यू पॉइंट है इस लाइन पी आर को किस रेशो में डिवाइड करता है, M minus N ratio N में, इसके हिसाब से हमने ये लिखा है। तो अगर हमें क्यू के कोऑर्डिनेट निकालने हो X two Y two Z two, तो हम क्या करेंगे भी, इस एक्स टू को क्या लिखेंगे, यानी कि एम एक्स वन और इस एन की मल्टीप्लाई इस साइड, यानी कि रेशो यहाँ क्या है, एम माइनस वन की मल्टीप्लाई किसके साथ होगी, एक्स के साथ, यानी कि एम माइनस एन इंटू में एक्स प्लस, अब इंटरनली division ही कर रहे हैं एक्सटर्नली के अंदर, वैल्यू हमें एक्स वाई जेड की निकालनी थी, ये आउटसाइड था इसके, लेकिन हमने क्या ले लिया, इनसाइड ले लिया। अभी हम क्यू की वैल्यू निकाल लेते हैं, आर को रहने देते हैं क्यू के हिसाब से, फिर बाद में हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, एक्स की वैल्यू निकाल देंगे। यानी कि एम माइनस वन की मल्टीप्लाई एक्स के साथ, एन की मल्टीप्लाई ये क्या है, एक्स है और ये एक्स वन है, यानी कि एन की मल्टीप्लाई एक्स वन के साथ अपॉन, अब अपॉन में क्या होता है, दोनों रेशो का सम, यानी कि एम प्लस एन, अब दोनों रेशो क्या है, एम माइनस एन प्लस में एन हो जाएगा, तो एम माइनस एन प्लस में एन, तो यहाँ एन से एन हुआ कैंसिल, एम की मल्टीप्लाई साइड करोगे तो M x two equal to बचा M minus N into x plus N x one. अब एन एक्स वन को इस साइड लेके आओ तो M x two minus N x one equal to M minus N into क्या बचा एक्स। अब कोऑर्डिनेट तो हमें आर के ही निकालने थे external division में, यानी कि एक्स वाई जेड की वैल्यू क्या होगी, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, एम माइनस एन जाएगा डिवाइड में, यानी कि एम एक्स टू प्लस यहाँ माइनस है, minus N x one upon में क्या आया M minus N equal to क्या आया एक्स। तो ये रिक्वायर्ड पॉइंट हो गया अभी, क्योंकि हमें वैल्यू तो एक्स वाई जेड की ही निकालनी है ना आर के कोऑर्डिनेट। अब सिमिलरली इसी तरीके से अगर आप बाकी की भी वैल्यू निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं। तो y की वैल्यू क्या होगी भी, M y two minus N y one upon M minus N. ऐसे ही z की वैल्यू निकालोगे तो M z two minus N z one upon M minus N. यानी कि एक चीज़ तो हमें पता चली कि जो external division है उसमें फॉर्मूले में साइन आता है भी नेगेटिव, यानी कि देखो यहाँ नेगेटिव, यहाँ नेगेटिव, यहाँ नेगेटिव, यहाँ नेगेटिव। जो इंटरनली division है उसमें फॉर्मूले में साइन आता है पॉजिटिव। और सभी के प्रूफ दिए कि यहाँ नेगेटिव क्यों लिया, क्योंकि R point outside the line था, तो दिस मीन्स पी क्यू से बाहर पॉइंट था आर, तो हमने क्यू की वैल्यू निकाल ली इंटरनल division के हिसाब से, तो वो ये वैल्यू आई। अब उस वैल्यू को निकाल के, लेकिन वैल्यू तो एक्स की निकालनी थी, एक्स की वैल्यू निकाल ली तो ये नेगेटिव में आ गई भी, ठीक है। तो यानी कि external division में पॉइंट यहाँ फॉर्मूले में नेगेटिव वैल्यू यूज होती है, माइनस दोनों जगह, और इंटरनल division में दोनों जगह क्या होता है, प्लस होता है भी। तो ये होती है external division. उसके बाद एक और छोटा सा कंसेप्ट रहता है मिड पॉइंट का। मिड पॉइंट, अब मिड पॉइंट क्या कहता है कि अगर कोई पी क्यू लाइन है, जैसे ये पी और ये क्यू, ये सिंपली मैं आपको बता देता हूँ बस, ये x one y one z one, या क्यू है x two y two z two, और कोई पॉइंट आर, इसको वन रेसो वन में डिवाइड कर रहा है, यानी कि मिड पॉइंट तो तभी होगा ना जब पी आर इक्वल टू क्या होगा आर क्यू के। तो आर के कोऑर्डिनेट ले लेते हैं एक्स वाई जेड इस तरीके से, क्लियर। तो मिड पॉइंट हम कैसे निकालते हैं, x equal to x one plus x two upon two, Y की value y one plus y two upon two, Z की value z one plus z two upon two. अब ऐसा क्यों किया, क्योंकि एम एन की जगह वन है, अभी वन इंटू में एक्स टू, वन इंटू में एक्स वन, तो x one plus x two हो गया, और अपॉन एम प्लस एन यानी कि वन प्लस वन टू। तो ये आप टेंथ क्लास में पढ़ चुके हो, बस इसमें एक्स्ट्रा क्या आया है कि ये जेड वाला और आ गया बस। ये तो ऑलरेडी आ चुका था, एक्स भी आ चुका था, वाई भी आ चुका था कि मिड पॉइंट फॉर्मूला होता क्या है। तो ये थे बेसिक कंसेप्ट जिसमें हमने सेक्शन फार्मूला पढ़ा, external internal division में डिफरेंस बहुत अच्छी तरीके से इनको समझाया है। आप video को रिवाइंड करके दोबारा से देख सकते हैं। मिड पॉइंट ये ऑलरेडी मैक्सिमम सभी स्टूडेंट्स को पता ही होता है, अभी नाइन्टी कुछ एक दो स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको मिड पॉइंट का भी नहीं पता हो। तो ये थे हमारे बेसिक कंसेप्ट। तो इस तरीके से आप इनको कंप्लीट करेंगे। Internal external division most important है, ये समझ में आना चाहिए। ये तुक्के नहीं लगाने कि सिर्फ internal है पॉजिटिव लगा दो, external है नेगेटिव लगा दो, ऐसा नहीं भी इनको समझें कि नेगेटिव आया क्यों है, रीज़न क्या है भी। अब ऐसे थोड़े ना हम किसी को भी नेगेटिव बोल देंगे, उसके पीछे कुछ रीज़न होता है। तो इस तरीके से आप इन्हें कंप्लीट करेंगे जो भी आज की video में करवाया गया है। तो आज की video में फ़िलहाल इतना ही, देखते रहिए डिफेक्टो classes.